दोस्तों, आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं जो शुरू हुई थी फ्लैगशिप कलर के नाम से और बन चुकी है प्रॉपर फ्लैगशिप। यानी कि आप लोगों ने सही सुना OnePlus के बारे में। यानी कि OnePlus company क्या सोच के क्या विचारधारा थी, उसकी आइडियोलॉजी काफी ज्यादा अलग थी जब वो स्टार्ट हुई थी। लेकिन समय के साथ साथ ऑलमोस्ट सात साल होने वाले उस कंपनी को, और अभी तक उस कंपनी की जो पूरी आइडियोलॉजी है, जो पूरा सेगमेंट होता है ना, सब कुछ बदल चुका है। इवन उनका जो नया फोन है वो भी आने वाला है और लग रहा है कि वैसी कंपनी नहीं रही जैसी हमें लग रहा था कि होगी। और जो उसके ओरिजिनल फैंस थे ना, अगर आपने कभी OnePlus को पहले समय से फॉलो कर रहे हो तो आप लोगों को लगेगा कि हाँ कुछ ना कुछ चेंजेस तो यहाँ पे आपको देखने को मिले हैं OnePlus के अंदर। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो कि कमाल का ऐसी कंटेंट काफी ज्यादा आने वाला है। और मैं देख रहा हूँ काफी सारे लोग वीडियो को देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता देने वाला हूँ। अगर हम OnePlus company के बारे में बात करें ना, तो इस कंपनी की जो शुरुआत थी वो एक ऐसे टाइप से हुई थी कि आपको अफोर्डेबल प्राइस में बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मिले। और तब देखा जाए तो मार्केट के अंदर कोई भी ऐसी कंपनी मौजूद नहीं थी जो पर्टिकुलर उस प्राइस पॉइंट पे आपको एक फ्लैगशिप लेवल की स्पेसिफिकेशन दे दे, एक अच्छा हार्डवेयर दे दे, ओवरऑल एक अच्छा प्रोडक्ट दे दे। और प्रोडक्ट देना ही काफी नहीं था, हार्डवेयर के साथ साथ सॉफ्टवेयर भी अच्छा दे दे। जी हाँ, जैसे शुरुआत साइनोजन ओएस के साथ की थी, बाद में ऑक्सीजन ओएस आया और ऑक्सीजन ओएस भी हमें मालूम है कितने अच्छे तरीके से इवॉल्व हुआ। और आज भी देखा जाए तो जो ऑक्सीजन ओएस है ना, वो one of the best Android इसके अंदर उसे काउंट किया जाता है। ये चीज उनके साथ काफी अच्छी चीज है और ये उनके साथ एक प्लस पॉइंट साबित हुआ। लेकिन अगर आप OnePlus के फोन्स की लगातार प्राइसिंग देखोगे ना, तो आपको एक छोटा सा ट्रेंड देखने को मिलेगा। एक छोटा सा एग्जांपल से समझाता हूँ यहाँ, OnePlus वन कितनी कीमत पे आता? ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज में। OnePlus टू की कीमत क्या थी? Twenty five thousand rupees. OnePlus three किस कीमत में आता? ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज का। OnePlus थ्री टी की कीमत थर्टी थाउजेंड रुपीज थी। OnePlus फाइव और फाइव टी एक ही कीमत पे लॉन्च हुए थे थर्टी थ्री थाउजेंड का। OnePlus सिक्स आया था थर्टी फाइव थाउजेंड का। OnePlus सिक्स टी आया था थर्टी एट थाउजेंड का। उसके बाद जब OnePlus 7 आया था तो वो थर्टी टू थर्टी थ्री का लॉन्च हुआ था, क्योंकि उस समय देखा है तो OnePlus सिक्सटी के अंदर ही थोड़े बहुत उन्होंने माइनर चेंजेस वगैरह करके उसी फोन को रीलॉन्च कर दिया था OnePlus 7 नाम से, इसलिए कीमत कम थी। लेकिन उस फोन में ज्यादा नया कुछ नहीं था। और इसी चक्कर में जिस फोन के अंदर उन्होंने सबसे ज्यादा चीजें और सबसे नई चीजें डाली थी ना, वो था उस समय का OnePlus 7 Pro, जिसकी कीमत फोर्टी एट, फोर्टी नाइन थाउजेंड पहुंच गई थी। लेकिन हाँ, उस समय भी लग रहा था कि हाँ एक सस्ते में भी फोन मिल रहा है, एक महंगे में भी फोन मिल रहा है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोनों फोन जो है ना वो अपनी जगह काफी अच्छे तरीके से प्लेस थे। और उसके बाद से मैं देख रहा हूँ कि उसका जब OnePlus 7T आता है तो वो थर्टी एट थाउजेंड का होता है, और मैं कहूँगा कि वो लास्ट फोन था OnePlus की लाइनअप में जो कि हम उसे रेकमेंड कर सकते थे। उसके बाद OnePlus के फोन कुछ ऐसे होते चले गए जहां पे कीमतें तो ज्यादा होती चली गई, इवन उनके अंदर जो स्पेशलिटी, जो यूनिकनेस होती है ना, वो यहाँ पे गायब हो गई।
करंट स्टेट में बात करें OnePlus 9 series की, मतलब कभी ऐसा नहीं सोचा था कि मैं वीवो के फ़ोन को OnePlus से कंपेयर करूंगा, लेकिन आज के समय आपको वीवो के फ़ोन सस्ते मिल जाते हैं, मतलब बहुत कम कीमत में देखने को मिल जाते हैं अगर मैं ऑफलाइन में बात करूं तो, और वहां पे बेटर डील मिल जाती है, बेटर स्पेक्स भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि क्यों ना बात करूं मैं OnePlus 9 फ़ोन की, वहां पे देखा जाए तो इतने सारे कॉम्प्रोमाइज वगैरह करे गए हैं, जैसे कि वहां पे इंडियन वर्जन के अंदर आपको कोई भी वायरलेस चार्जिंग देखने को नहीं मिलती, कोई भी आईपी रेटिंग देखने को नहीं मिलती, और तो और 5G Bands का भी जो सपोर्ट है वो भी बहुत ही कम देखने को मिलता है। और हाँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ उसी OnePlus का जहां पे कम्युनिटी का जो लोग है ना वो काफी ज्यादा नाम लेते हैं, और कम्युनिटी का लोग इतना ज्यादा नाम लेते हैं कि लगता है कि कम्युनिटी ड्रिवन company है, लेकिन ऐसा अब है नहीं, क्योंकि अब देख के ऐसा लगता है कि लगता है कि थोड़ा कॉर्पोरेट ड्रिवन company है और अपने प्रॉफिट्स के ऊपर थोड़ा ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। अगर हम बात करें OnePlus 9 series की ना, तो OnePlus 9 एक ऐसा फोन था जो कि लगभग पचास हजार रुपए का उन्होंने लॉन्च किया, लेकिन उस फोन में आपको OIS वगैरह भी देखने को नहीं मिलता। उस फोन के अंदर देखा जाए तो इंटरनेशनल वर्जन के हिसाब से थोड़ा सा डाउनग्रेडेड वर्जन उन्होंने इंडिया में प्लेस किया है, लेकिन अगर वो लोग चाहते तो अगर थोड़ा सा अगर डाउनग्रेडेड वर्जन अगर वो इंडिया के लिए बना रहे थे तो उस केस के अंदर कीमतें भी यहाँ पे कम कर लेते। अगर यहाँ पे कीमतें अगर कम हो जाती OnePlus फोन की तो डेफिनेटली काफी वैल्यू फॉर मनी चीज हो जाती, लेकिन हाँ ऐसा नहीं हुआ। इसके कंपैरिजन में अगर मैं वीवो का ही एग्जांपल ले लूँ तो उन्होंने तो बेटर कैमरा, गिम्बल टेक्नोलॉजी और भी काफी सारी चीजें डाल दी और काफी डिस्काउंटेड प्राइस वगैरह में लोग अपनी चीजें बेचते हैं। जी हाँ, इवन इसके साथ ही OnePlus के साथ एक प्रॉब्लम है, वो है ओवर हाइप की। यानी कोई भी चीज अगर वो बना रहे होते हैं ना तो पहले क्या होता था कि प्रोडक्ट अच्छा है, चीजें अच्छी है, तो ऑटोमेटिकली हाइप क्रिएट हो जाती थी ऑर्गेनिक और नेचुरल वे में। अभी क्या होता है, सारी की सारी ओवर हाइप क्रिएट होती है। ओवर हाइप कहने का मतलब है, आप कोई से भी एग्जांपल ले लो, पास दो साल में मैंने सिर्फ ऐसी ही चीजें देखी हैं। रिसेंट एग्जांपल से समझाता हूँ हैसलब्लैड का। हैसलब्लैड की जो ब्रांडिंग है वो यूज करी गई थी सिर्फ और सिर्फ वेस्टर्न मार्केट के लिए, क्योंकि वेस्टर्न मार्केट में उन्हें अपने फोन बेचने यूएसए, यूरोप वगैरह में। हैसलब्लैड देखा तो काफी बहुत ही फेमस ब्रांड है वहां पे। अब हैसलब्लैड की ब्रांडिंग का लोग इंडिया में भी यूज कर रहे हैं, और अगर इंडिया में लोग हैसलब्लैड की ब्रांडिंग लाए या ना लाए, उनका फोन उतना ही बिकेगा जितना वो पहले बिक रहा था, उस पर सेल्स पे कोई इंपैक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। इवन अगर हम बात करें तो कैमरा भी हैसलब्लैड का कोई ऐसा नहीं रह गया कि बहुत ही आउटस्टैंडिंग एकदम से कुछ मिल गया, ऐसी चीजें आपको देखने को नहीं मिली। आपको वैसे ही कैमरा सेटअप देखने को मिल रहा था जैसे पहले था, और उसमें भी ऐसी कोई खास चीज नहीं थी। और कैमरा सेटअप को लेके भी अगर मैं बात करूँ ना तो OnePlus 7T last ऐसा फोन था जहां पे उन्होंने सारे यूजफुल सेंसर्स को इंप्लीमेंट किया था। उसके बाद वो अपने प्रो वर्जन में ही अच्छा कैमरा सेटअप दे रहे हैं, बाकी के जो नीचे वाले वर्जन होते हैं ना वहां पे वो चीजें नहीं देते। टेलीफोटो जूम लेंस सब फोन से हटा दी, सब प्रो वर्जन में देखने को मिलता है। जबकि OnePlus 7T जो 38,000 का लॉन्च हुआ था वहां पे उन्होंने telephoto zoom lens, ultra wide सारी चीजें डाली थी। अभी वही इतने महंगे फोन के अंदर भी मोनोक्रोम और डेप्थ का खेल खेला जा रहा है। बिल्कुल इसके साथ ही 5G को लेके तो क्या कहने इनके, मतलब ये लोग अपने फोन को प्रमोट करते हैं 5G phone या चीपेस्ट 5G phone, लेकिन कहानी पता है दो बैंड या सिंगल बैंड। और तो क्लेम भी इन्होंने कर दिया है कि आने वाले समय में फ्यूचर में सॉफ्टवेयर अपडेट से भी 5G Bands increase नहीं हो सकते, तो सिर्फ 5G की कंपेटेबिलिटी पर सवाल खड़ा नहीं उठता, क्योंकि जब दूसरी कंपनी से सात, पंद्रह, बीस बैंड तक प्रोवाइड कर रही है, मतलब कहने का मतलब ये है कि कंपनी अगर ज्यादा पैसा ले रही है तो उस हिसाब से वैल्यू भी तो डिलीवर करे यार, ये एक ऐसी चीज होती है। इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज है, वो अपने लॉयल फैंस को बिट्रे करना। यानी कि आप बिलीव नहीं करोगे, मैं खुद एक जमाने में OnePlus फैन था और OnePlus के मैंने मल्टीपल प्रोडक्ट खरीदे, मतलब अपने खुद की जेब से पैसे लेके खरीदे और चार OnePlus के फोन खरीदे हैं, और वो कोई सस्ते फोन नहीं होते, उनकी कीमत भी आपको काफी ज्यादा देखने को मिलती है, लेकिन उसके कंपेरिजन में आपको वो चीजें देखने को नहीं मिली। पास में OnePlus ने खूब सारे प्रॉमिस किए थे, लेकिन उसके बाद भी काफी सारे प्रॉमिसेस को यहाँ पे तोड़ा गया अलग अलग रूप के तौर पे। सॉफ्टवेयर अपडेट का एग्जांपल ले सकते हैं हम लोग। काफी सारे लोग हैं OnePlus 7 series use करते हैं, वहां पे उनको नए लेटेस्ट एंड्रॉइड 11 के अपडेट के साथ नए बग्स देखने को मिल रहे हैं। स्पेशल बग बता देना चाहूंगा, OnePlus 7T में एंड्रॉइड 11 के बाद वाइडवाइन L1 का जो सपोर्ट है वो चला गया, यानी कि फोन के अंदर एक फीचर था नेटफ्लिक्स में HD और प्राइम वीडियो में HD quality में वीडियोस एंजॉय कर सकते थे, ये एक फोन का फीचर था, फीचर ही उन्होंने अपडेट से रिमूव कर दिया। क्या ये एक सही चीज है? मतलब वो लोग क्या कर रहे हैं कि OnePlus के जो लॉयल फैंस होते थे, जो उनके फोन के ऊपर ट्रस्ट करते थे, उनके फोन के ऊपर पैसा खर्चा करते थे, उनको वहां पे बिट्रे किया जा रहा है। यार ये बिल्कुल ही गलत चीज है। इवन मैंने देखा जाए तो काफी सारे OnePlus के प्रोडक्ट खरीदो, वहां पर भी अब देख के लग रहा है कि वो क्वालिटी, वो प्रीमियमनेस नहीं मिल रही जैसी पहले OnePlus में देखने को मिलती थी। चाहे हम OnePlus बैंड के बारे में बात करें, चाहे हम OnePlus वॉच के बारे में बात करें, जहां पे सॉफ्टवेयर ऐसा हो गया है जो काफी ज्यादा बगी देखने को मिलता है, इसलिए वो मार्केट में काफी सारे लोग हैं, महंगी है, बगी है, तो उसे लेने का कोई रीजन बनता नहीं है। OnePlus टीवी के बारे में बात करें, पहला OnePlus टीवी आया था तो काफी ज्यादा एक्साइट हुआ था, काफी अच्छा उन्होंने प्रोडक्ट निकाला था, लेकिन रियलिटी उसकी थी उसके अंदर सॉफ्टवेयर में इश्यूज थे और सॉफ्टवेयर में बग्स थे, और वो बग्स देखा जाए तो इतने साल बाद भी अच्छे तरीके से सॉल्व नहीं हो पाए हैं। और देख के बुरा लगता है कि आप इतना सारा पैसा ले रहे हो, आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस नहीं मिल रहा, एटलीस्ट बग्स वगैरह तो रिमूव कर सकते हो। और इसके साथ ही जो एंड्रॉइड टीवी आता है उसके जो अपग्रेड्स होंगे वर्जन के, वो भी आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन नहीं, आज भी एंड्रॉइड टीवी 9 पर ही अटका हुआ है। उनका जो अभी नया टीवी आया उस पर भी एंड्रॉइड टीवी 9 ही आपको देखने को मिलता है। आखिर ऐसा क्यों? एंड्रॉइड टीवी के जो वर्जन होते हैं वो अपग्रेड ही नहीं करते ये लोग यहाँ पे। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बारे में अभी तक लोगों को पता नहीं, और आप उनके फॉरम्स वगैरह जाके चेक कर सकते हो। काफी सारे लोग कंप्लेन करते हैं उनके प्रोडक्ट्स के अंदर कि सॉफ्टवेयर में उन्हें अलग अलग तरह के बग्स वगैरह एक्सपीरियंस हो रहे हैं। पहले यार ये ऐसी कहानी नहीं थी, पहले जो OnePlus थी वो थोड़ी कंज्यूमर फोकस कंपनी थी, वो कम्युनिटी ड्रिवन थी, वहां पे आपको एक अच्छी चीजें देखने को मिलती थी। लेकिन फिर धीरे धीरे OnePlus का ट्रांसफॉर्मेशन होता चला गया और कम्युनिटी से होके वो एक कॉर्पोरेशन जैसी कंपनी बन गई। शायद यही एक रीजन है कि कार्ल जो कि को फाउंडर है कंपनी के, उन्होंने कंपनी ही छोड़ दी और नथिंग इंट्रोड्यूस कर दी। बिल्कुल, मतलब आप देखो यार, कोई कंपनी का अगर को फाउंडर्स कंपनी से ही अगर अलग हो रहा है तो यार ये क्या बात होगी, और उस कंपनी से अलग होकर अपनी नई कंपनी खोल रहा है। आप देख सकते हैं कि ओरिजिनल कंपनी जिस फिलोसफी पे स्टार्ट हुई थी अब वो उसकी फिलोसफी वो रह नहीं गई है।
यार ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और खास बात यह कि OnePlus वाले का अब स्ट्रेटजी ये रह गई कि उनकी जो एग्जिस्टिंग कम्युनिटी उसी को ही फ़ायदा उठाना है, उसी को ही उन्हें एक्सप्लॉइट करना है और कहीं ना कहीं उनके जो लॉयल फ़ैन बेस है ना, उन्हें यहाँ पे बिट्रे करना है। इवन अगर आप उनके फ़ोन वगैरह के लॉन्चेस देखोगे तो लॉन्च से काफ़ी टाइम पहले उनकी हाइप शुरू हो जाती है और जैसे ही हाइप अपने पीक पे होती है फ़ोन लॉन्च हो जाता है और उसके बाद हाइप के चक्कर में काफ़ी सारे लोग होते हैं वो उनका फ़ोन परचेज कर लेते हैं और बाद में चल के इसके अंदर उन्हें दिक्कतें और अलग अलग चीज़ें वगैरह फेस करनी पड़ती है। इवन अगर हम बात करें latest Nord C E five G जो उनका लेटेस्ट फ़ोन अभी आने वाला है, उसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें हमें पता है, लेकिन कुल मिला के बात है कि पिछले दो तीन दिन में ही उसकी काफ़ी ज़्यादा हाइप बन गई है। मतलब आप ये देख सकते हो कि OnePlus के फ़ोन्स में हमेशा उनकी जो हाइप होती है ना, फ़ोन की फंक्शनलिटी, फ़ोन के फीचर से ज़्यादा बन जाती है। आप नॉर्ड का एग्जांपल ले लो, नॉर्ड को एक ऐसा फ़ोन नहीं था जिसे देख के ऐसा लगता है कि बिल्कुल ही आउटस्टैंडिंग ऐसा प्रोडक्ट हमने पहले कभी देखा ही नहीं हो। इस टाइप की चीज़ हमने पहले देखी थी, लेकिन जब नॉर्ड आया तो उसकी हाइप ही ज़बरदस्त थी और अपनी हाइप के चक्कर में काफ़ी ज़्यादा बिक गया। सेम शायद nord ce के साथ भी यही केस हो जाए, OnePlus के फ्यूचर फ़ोन के साथ भी केस हो जाए, लेकिन बात यह रहती है कि हाइप आई और जैसी हाइप ओवर हो जाती है ना, उसके बाद उस फ़ोन को कोई पूछता नहीं है। नॉर्ड के आने के दो तीन महीने के बाद उस फ़ोन को कोई भी नहीं पूछ रहा था। वहीं ओरिजिनल OnePlus वन के बारे में बात करूं, 2014 में पहला OnePlus वन लॉन्च हुआ था, 2015 के अंदर भी लोग OnePlus वन को परचेस कर रहे थे। वो फ़ोन ही ऐसा था, वो प्रोडक्ट ही ऐसा था जिसके पीछे लोग ज़्यादा जाना चाहते थे। यहाँ पे जो चीज़ है ना, जो OnePlus है ना, वो यहाँ पे लैक करता है। तो कहने का मतलब है कि OnePlus देखा है तो वो कंपनी नहीं रह गई जो हमें काफ़ी ज़्यादा पसंद थी, जो हमें इसके लिए हम पैसा देना पसंद करते थे, या फिर जो हमें अफोर्डेबल प्राइस में एक अच्छी प्रीमियम टेक्नोलॉजी देती थी। OnePlus की सक्सेस का एक बेसिक रीजन ये था कि OnePlus एक उस जमाने में आया था जहाँ पे जो दूसरी स्मार्टफोन कंपनीज थी वो महंगे फ़ोन बेचने में स्ट्रगल करती थी, और OnePlus जिस प्राइस पॉइंट पे जो चीज़ें लेके आता था उस प्राइस पॉइंट पे हमें वो चीज़ें देखने को नहीं मिलती थी किसी भी कॉम्पिटिशन वाले ब्रांड से। लेकिन अब देखा तो कहानी बदल चुकी है, कंपटीशन भी इंक्रीज हो चुका है। आपको Xiaomi, iQOO जैसी कंपनीज आ गई जो कि काफ़ी अच्छे प्राइस के अंदर काफ़ी अच्छी वैल्यू फॉर मनी वाले फ़ोन्स प्रोवाइड कर रही है। अब OnePlus का हमें ऑल्टरनेटिव यहाँ देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही बात की जाए तो OnePlus का जो ओवरऑल जो कम्युनिटी वाला जो चीज़ होती है वो यहाँ पे जा चुकी है। इसके साथ ही वो लोग अपने फैंस वगैरह को बिट्रे करते हैं, अलग अलग रूप से कर रहे हैं। मतलब पर्सनल लेवल पे मैं बता रहा हूँ, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है ऐसे। तो हाँ, आप जिस तरीके से देख सकते हैं पूरी कहानी को कि कहानी जो OnePlus की थी वो किस तरीके से शुरू हुई थी, अभी वो किस तरीके से लोग गए। मतलब देखा जाए तो इनिशियली उनका फोकस काफ़ी अच्छा था, वो काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ोन्स वगैरह बना रहे थे, लेकिन बाद में वो अपने पास से थोड़ा डेविएट हो गए, वो अलग अलग इकोसिस्टम बनाने लगे, लेकिन वहाँ भी इतना ज़्यादा नहीं चल रहे, प्रोडक्ट्स में वो फिनिशेस नहीं आ रही और OnePlus वाली वो बात नहीं आ रही जो पहले आपको देखने को मिलती थी। अगर OnePlus को अपनी जो चीज़ें अगर वैसे ही सुधारनी है ना, तो उन्हें अपनी रूट्स के ऊपर आना पड़ेगा और वैसे ही काम करना पड़ेगा जैसे वो पहले किया करते थे। तो लग रहा है कि आने वाले समय जो OnePlus की जो कहानी वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो सकती है।
तो दोस्तों ओवरऑल इस वीडियो में कहने का मतलब है कि कंपनी कुछ और थी, अब वो कुछ और हो चुकी है। इसके साथ ही मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप OnePlus के फ़ोन बिल्कुल भी मत लीजिए। अगर आने वाले समय कोई अच्छा प्रोडक्ट आता है, वैल्यू फॉर मनी चीज़ होती है, तो डेफिनेटली वो चीज़ रिकमेंड करने वाली बात होगी और वहाँ पे हम उसे परचेज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सिर्फ हाइप के चक्कर में और जो सारी बातें रहती ना, वो आपको ध्यान में रखनी है कि OnePlus किस तरीके की थी और किस तरीके की बन चुकी है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना। अगर वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.